मुसलमानों के सबसे पवित्र शहरों में शुमार मदीना अचानक चर्चाओं में है। भारत सरकार में अल्पसंख्यक मामलों की मंत्री स्मृति ईरानी और विदेश राज्य मंत्री वी मुरलीधरन सऊदी अरब की यात्रा पर हैं और भारत के प्रतिनिधिमंडल ने मदीना का भी दौरा किया है। स्मृति ईरानी के इस मदीना दौरे की दुनिया भर में चर्चा हो रही है। इसकी वजह यह है कि मक्का और मदीना में लंबे समय तक गैर मुस्लिम नहीं जाते रहे हैं। स्मृति ईरानी और भारतीय प्रतिनिधिमंडल की मदीना यात्रा को देखा जाए तो इसमें बीते कुछ सालों में भारत और सऊदी अरब के बदले रिश्तों की झलक दिखाई देती है। माना जा रहा है कि नरेंद्र मोदी के प्रधानमंत्री बनने के बाद भारत ने कई मुस्लिम देशों के साथ रिश्ते बेहतर किए हैं। स्मृति ईरानी का मदीना दौरा इसलिए भी मुस्लिम देशों में चर्चा का विषय बना हुआ है क्योंकि सऊदी अरब में शरिया कानून लागू है और वहां मदीना जाने के लिए कई तरह के नियम कानूनों का पालन करना होता है। सऊदी अरब में महिलाएं बिना हिजाब के घरों से नहीं निकलती हैं। दूसरी ओर मदीना और मक्का जाने के लिए भी गैर मुस्लिमों पर कई तरह की रुकावटें हैं। तीन साल पहले तक सभी गैर मुस्लिमों की मक्का और मदीना में एंट्री बैन थी। Crown prince Mohammed bin Salman ने मदीना शहर में साल दो हज़ार इक्कीस से ही गैर मुस्लिमों को जाने की अनुमति दी है। सऊदी अरब के क्राउन प्रिंस के इस फैसले का कई मुस्लिम देशों और संगठनों ने विरोध किया था। सऊदी अरब के दोनों शहरों मक्का और मदीना पैगंबर मोहम्मद से जुड़े हुए हैं। लाखों की तादाद में हर साल दुनिया भर के मुसलमान हज करने के लिए मक्का और मदीना आते हैं और ऐसे में मक्का और मदीना में गैर मुस्लिमों की एंट्री ना देने के पीछे अलग अलग कारण और तर्क बताए जाते हैं। हालांकि धर्म के अलावा भारत की गैर मुस्लिम महिला मंत्री का बिना किसी दुपट्टे और हिजाब के मदीना दौरा दुनिया में भारत की बढ़ती अहमियत और कामयाब कूटनीति को दिखाता है। ध्यान देने वाली बात यह है कि स्मृति ईरानी के मदीना दौरे की चर्चा Pakistan में भी हो रही है। Pakistan के टीवी चैनलों पर एक्सपर्ट इसको लेकर डिबेट कर रहे हैं, तो वहीं दूसरी ओर सोशल मीडिया में भी लोगों ने इसे एक बड़ा मुद्दा बना दिया है। दरअसल ये पहला मौका है जब कोई भारतीय गैर मुस्लिम महिला इस तरह से मदीना गई है। इसमें भी वो बिना सिर ढके मदीना पहुंची है। पाकिस्तानियों का कहना है कि Pakistan भले ही मुस्लिम देश है, लेकिन सऊदी अरब के रिश्ते भारत से ज्यादा मजबूत रहे हैं। सोशल मीडिया पर कई पाकिस्तानियों ने सऊदी के crown prince Mohammed bin Salman की भी आलोचना की है। Pakistan में विदेश मामलों के एक्सपर्ट कमर चीमा ने कहा है कि सऊदी अरब भारत को Pakistan के मुकाबले ज्यादा जगह दे रहा है। इसकी साफ साफ वजह यह है कि Pakistan के मुकाबले भारत से ज्यादा लोग हज करने के लिए सऊदी अरब जाते हैं। इसमें सीधे सीधे सऊदी अरब की अर्थव्यवस्था को फायदा होता है। इंडिया को पौने दो लाख का हज का कोटा है और वो कह रहे हैं कि इसे और बढ़ा दीजिए। हालांकि पाकिस्तानी एक्सपर्ट ने तो अपने ही देश की आलोचना करते हुए कहा कि Pakistan को तो हज पर जाने का पच्चीस हजार का कोटा भी पूरा नहीं हो पा रहा है। बीते साल Pakistan का चौवालीस हजार का कोटा था और महज सात हजार एप्लीकेशन आई थी। इस बार भी पच्चीस हजार का कोटा था और चार हजार लोगों ने इसके लिए एप्लीकेशन दिया था।